चट के मौके पर खे सारी लाल यादो और पवन सिंग जिस तरह का गरदा उड़ा रहे हैं लंडन में अब उसकी जाकी आप सभी के सामने है जी हाँ देख लीजिए इसकी क्लिपिंग और आपको बता दे कि ये जो चट पर्व है बड़ा ही सुहाना होने वाला है बड़ा ही अच्छा होने वाला है इस चट पर्व में खे सारी और पवन के सासात मधू शर्मा काजल रागवानी और शहर अफसाद जैसी कई बहतरी नभी रेत्रियां आपको नजर आएंगी वहीं हंशिका कपूर भी आपको इस पर्व में दिख सकती है आपको ये भी बता द कि इस पर्व को लेकर लोग काफी एक्साइटेड है पर लंडन में सजा है इस तरह का दरबार और आपको बता दे कि छट पर्व का ये जो सेट है आपको देखने के बाद एक पल भी नहीं लगेगा कि आप लंडन से इसे देख रहे हैं आपको लगेगा कि आप इंडिया मे किसी देश के कोने में ये चट पर्व का सेट लगा हुआ है साथ ही आपको ये भी बता दे कि इस चट पर्व में जिस तरह का मैकप जिस तरह का अटायर हमारे भोजपुरिया सितारों ने पहना है उन्हें ये देखकर बिल्कुल भी नहीं लग रहा है भाई कि वो लंडन य ये सभी कुछ अरेंज किया गया सिर्फ चट के लिए चट पर्व एक माहा पर्व है यूपी बिहार के लोगों की बहुत बड़ी आस्था जुड़ी और यहां भी हमारे देश में भी जीतने भी भोजपुरिया के इसे जुड़े हुए लोग है सभी अपने सोशल मीडिया एकाउंट पर फोटो पोस्ट करके लोगों को बता रहे हैं किस तरह वो चट पर्व बना रहे हैं कहीं कहीं चट पर्व पे बैन भी लगा है जैसे मुंबई हुआ दिल्ली हुआ करोना वाइरस के चलते इन जगों पर चट पर्व नहीं मनाया जा रहा है लेकिन जहां मनाया और वाल सिर्क लिए हमें सब्स्राइब करना बिल्गुलना हुँए